So hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया बढ़िया कर रहे होंगे अपनी लाइफ में। तो भाई टाइटल और थंबनेल से आप लोगों ने समझ ही लिया होगा कि आज की वीडियो किस चीज़ के ऊपर होने वाली है। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं एक जनरल tuning बताऊंगा ns200 की। एंड ns200 के जितने भी यूज़र्स हैं जो कार्बोरेटेड गाड़ी यूज़ करते हैं BS4 and BS3, वो इस वीडियो को देख के आज tuning करना सीख सकते हैं, AFR tuning करना सीख सकते हैं। सो गाइस, मेनली tuning की ज़रूरत क्यों पड़ती है मैं आपको पहले ये बता दूं। सो गाइस, ऐसा होता है कि जब हम अपनी गाड़ी में performance update कराते हैं या फिर हमारी गाड़ी को एक पर्टिकुलर टाइम हो जाता है तो हमारी गाड़ी को tuning की ज़रूरत होती है। तो carburettor में एक छोटी सी एयर और फ्यूल की tuning होती है, मतलब एयर फ्यूल मिक्सचर की tuning होती है। तो वो tuning बहुत ही ईजी होती है। लोगों ने बहुत से मैकेनिक्स को देखा होगा पेचकस लेके carburettor में कुछ करते रहते हैं। आप लोग पूछते भी हैं कि भाई क्या कर रहे हो, तो वो आपको इतना कुछ बताते नहीं है। तो सिंपली वो लोग भी tuning ही करते हैं गाड़ी के अंदर। सो आज की वीडियो में मैं वही चीज़ आप लोगों को बताने वाला हूँ। और मैं पहले ही बता दूँ गाइस कि ये चीज़ बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, कोई भी इसको सीख सकता है, कोई भी इसको अपने घर पे कर सकता है। आपको मैकेनिक के पास भी जाके कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको बस इस वीडियो को ठीक से देखना है एंड समझना है। एक बार अगर आप समझ लेंगे ना तो आप इसको बहुत आराम से सही कर लेंगे और बहुत आराम से अपनी गाड़ी को घर बैठे बैठे ट्यून कर लेंगे। तो गाइस, tuning से पहले कुछ बातें हैं जो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को पता हो कि गाइस tuning करने से पहले आपकी गाड़ी जो है कम से कम 4 से 5 किलोमीटर आप इसको चला लें, अच्छे से चला लें। एंड then आपको एक पेचकस की ज़रूरत पड़ेगी। एंड पेचकस मैं निकाल लेता हूँ पहले। तो भाई देख सकते हो ये पेचकस है मेरे हाथ में। सो इसी टाइप की पेचकस की ज़रूरत पड़ेगी आपको। ये ले लो चाहे थोड़ा सा इससे लंबा ले लो, मतलब अंदर तक पहुँच जाए। देख रहे हो ना कितना अंदर है, तो अंदर तक पहुँच जाए इतना लंबा पेचकस आपको चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये गोल्डन कलर का स्क्रू है, इस तरफ काफ़ी अंदर होता है ns200 में। ns200 के राइडर्स जानते हैं कि कितना कॉम्प्लिकेशन है यार, मतलब क्या ही बताएं भाई कितने अंदर है यार ये carburettor का tuning स्क्रू। बाकी बाइक्स में ऐसा नहीं होता है, बाहर बाहर कोई होता है। अब तो FI वाली गाड़ियाँ आ रही हैं तो उसमें तो ये सब होता ही नहीं है झंझट। तो गाइज़ सबसे पहले हमें बाइक को स्टार्ट करना है। तो आप देख सकते हैं बाइक को मैंने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। गाइज़ देख सकते हैं गाड़ी को मैंने स्टार्ट कर दिया है। अब इसका RPM बढ़ाना है हम लोगों को। सबसे पहले इसका RPM बढ़ाना है। तो RPM हम करेंगे इसका 4000 तक। तो अभी इसका 1000 के समथिंग है, 4000 तक करेंगे। तो देख सकते हैं ये 4000 तक हो गया है। अब tuning शुरू करते हैं।
सो गाइज यहाँ पे कैमरा एंगल ख़राब होने की प्रॉब्लम आ रही है। अब देख सकते हैं मैं काम तो कर रहा हूँ लेकिन कैमरा प्रॉपरली इसको दिखा नहीं पा रहा है क्योंकि चीज़ बहुत ही ज़्यादा अंदर है। तो इस वजह से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ पहले ठीक से एंड then आपको थोड़ा सा दिखाते हैं।
सो गाइज, मैं अब आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि आपको इसको करना कैसे है। तो सिंपली आपको सबसे पहले अपनी गाड़ी को 4000 RPM पे लेके आना है। Then 4000 RPM पे जब आप गाड़ी को ले आएंगे उसके बाद आपको tuning स्टार्ट करनी है। तो जो गोल्डन कलर का स्क्रू होगा ना, उसको आपको राइट साइड में घुमाना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है। एंड जब आप उसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएंगे ना, तो आपको दिखेगा कि आपकी गाड़ी की जो रेस है, आइडल है, वो हल्की हल्की कम होती नज़र आ रही है। 2 से 3 टर्न लेते हैं कसने के लिए, 2 से 3 टर्न के बाद वो पेच पूरी तरीके से कस जाएगा और आप देखेंगे कि आपकी गाड़ी का आइडल जो है वो हल्का सा कम हो गया है। लेकिन उसमें आपको घबराने की कोई दिक्कत नहीं, वो आइडल उसका कम होता है क्योंकि उस समय ऐसा होता है कि एयर जो होती है गाड़ी में कम जाती है जब आप ये tuning करने के लिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते हैं। अब आपने इसको कस दिया है, पूरे 2 से 3 टर्न ले लिए हैं। अब कसने के बाद यहाँ से होता है आपका असली खेल शुरू। अब कसने के बाद अब आपको इसको लेना है एंटी क्लॉकवाइज में। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि आप क्लॉकवाइज में लेंगे तो रेस कम होती जाएगी, राइट साइड में मैंने बताया था। अब जैसे ही आप इसको लेफ्ट साइड में लेंगे ना एंटी क्लॉकवाइज में, तो भाई आपकी रेस बढ़ने लगेगी। अब एक टर्न आप लगाएंगे आपकी रेस हल्की सी बढ़ेगी, दूसरा टर्न आप करेंगे फिर से हल्की सी बढ़ेगी। दूसरे से तीसरे टर्न के बीच में जहाँ पे रेस सबसे ज़्यादा आपकी गाड़ी की बढ़ने लगे, सपोज करिए आपने 2 से तीसरा टर्न लिया, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाते समय जहाँ पे भी आपको लगे कि हाँ यार अब आइडल इसका जो मैंने सेट किया था उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही बैठ रहा है, वही आपका ऑप्टिमम पॉइंट होगा AFR tuning का, और आपको उसी पॉइंट पे इसको सेट करना होगा।
अब मैं एक बात आप लोगों को और बता दूं, बहुत से लोग होशियार बनने की कोशिश करते हैं, वो ये कहते हैं कि यार अगर मैं हवा ज़्यादा दे दूंगा और पेट्रोल कम रखूँगा तब गाड़ी मेरी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगी। कोई कहता है कि मैं पेट्रोल बढ़ा देता हूँ, हवा कम कर दूंगा तो मेरी अच्छा परफॉर्म करेगी। भाई मैं आप लोगों को बता दूँ, दोनों ही केसेस में आपके इंजन की लग जाएगी। आपको एयर एंड पेट्रोल का प्रॉपर कॉम्बिनेशन रखना होगा। ये नहीं है कि आपको हवा ज़्यादा भेजनी है या आपको पेट्रोल ज़्यादा भेजना है, दोनों ही बराबर मात्रा में जाएंगे तभी आपकी गाड़ी एवरेज भी दे पाएगी एंड परफॉर्मेंस भी दे पाएगी। सो गाइज़ होप करता हूँ आप लोगों को ये सब समझ में आया होगा जो मैंने आपको बताया है। बाकी गाइज़ इससे रिलेटेड आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है एक बार में ये चीज़ समझ में नहीं आएगी। तो अगर कोई भी परेशानी आए तो आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक मेरे से पूछ सकते हैं। एंड अगर आपने अपनी बाइक में एग्जॉस्ट सिस्टम वगैरह लगा रखा है तो मैं तो कहता हूँ कि भाई टाइम टू टाइम इसकी tuning करते रहा करो, क्योंकि ये कार्बोरेटेड इंजन है। tuning करोगे तो और अच्छी परफॉर्मेंस देगा और अच्छा माइलेज देगा एंड और अच्छा टॉप एंड भी देगा, क्योंकि टॉप एंड का टेस्ट भी मैं कर चुका हूँ इसको ट्यून करने के बाद। सो गाइज मैंने आप लोगों को बता दिया है कि tuning कैसे करी जाती है। कैमरे का एंगल थोड़ा सा ख़राब था, इस वजह से प्रॉपरली दिख नहीं पाया, बट आप लोगों को मैंने बता दिया कि आपको किस तरीके से प्रोसीजर को करना है। साथ ही साथ अगर कोई भी प्रॉब्लम फिर से परसिस्ट होती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। तो गाइज़ आज के जो वीडियो है हम इसको इतना ही रखेंगे। सो गाइज़ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thanks for watching.